डियर स्टूडेंट, अब हम जो Use and Audience of Research की बुनियाद पे दूसरी टाइप है रिसर्च की, Applied Research, उसके बारे में बात करेंगे। Applied Research is a kind of research designed to offer practical solution to concentrate on a problem or address the immediate and specific needs of practitioners. Applied Research जो होती है वो उसमें हम कोई थ्योरी डेवलप नहीं कर रहे होते या किसी डिसिप्लिन के जो सब्जेक्ट मैटर के ऊपर जो है वो बात नहीं कर रहे होते, बल्कि Applied Research में हम पर्टिकुलरली फोकस कर रहे होते हैं कि जो किसी भी माशरे की डेवलपमेंट नीड्स हैं उनको कैसे हल किया जा सकता है। जैसे कि अगर हम बात करें अपनी ही सोसाइटी की, पाकिस्तानी सोसाइटी की, तो यहाँ पे आ, हम किस तरह जो है अपलिफ्ट कर सकते हैं अपने जो बिलो द पावर्टी लाइन जो आपके आ, जो पॉपुलेशन है तो उसको हम किस किन प्रोग्राम्स के थ्रू अपलिफ्ट कर सकते हैं, हम अपनी एनर्जी को नीड्स को कैसे पूरा कर सकते हैं, हम अपनी जो है कम्युनिकेशन की जो नीड्स हैं और अपनी जो ट्रांसपोर्टेशन की जो नीड्स हैं बड़े शहरों की उसको कैसे पूरा कर सकते हैं। तो इसके ऊपर जब हम रिसर्च कंडक्ट करेंगे तो उसको हम Applied Research करेंगे। जैसे कि एक मैं आपको और एग्जांपल देता हूँ कि आजकल जो हमारे शहर हैं वो स्मोक का शिकार हैं, तो इस स्मोक को हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं, तो इसके ऊपर जो रिसर्च कंडक्ट होगी वो एक Applied Research होगी। तो ये Applied Research हम क्यों कंडक्ट करते हैं? Applied Research इसलिए कंडक्ट की जाती है ताकि हम जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनको इन्फॉर्म कर सकें कि उन्हें किस तरह के इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है या जो सोशल प्रॉब्लम एग्जिस्ट कर रही है उसको हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं, और डिसीजन मेकर्स को इन्फॉर्म करते हैं कि आ, किसी भी सोशल प्रॉब्लम को रिड्यूस करने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए किस तरह के डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स रिक्वायर हैं। और इसमें हम जो है Applied Research में purely emphasize on providing the empirical data. इसमें हम जो है थ्योरेटिकल कंट्रीब्यूशन से ज़्यादा हम एम्पिरिकल डेटा की नीड के ऊपर बात करते हैं कि हमारे पास जो इस रिसर्च की आउटपुट होगी वो एम्पिरिकल डेटा होगी जिसकी बुनियाद पे हम जो है सजेस्ट कर सकेंगे कुछ suggestions to develop the policy and initiate the development projects. इसकी मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि जैसे मैंने पहले बात की है कि हमारी जो है थर्टी टू फोर्टी परसेंट जो पॉपुलेशन है वो बिलो द पावर्टी लाइन जो है वो ज़िंदगी गुजार रही है, तो उनको सोशल सेफ्टी नेट प्रोग्राम्स की ज़रूरत है जिससे उनकी जो एक्सट्रीम पावर्टी है वो ख़त्म की जा सके। तो इसके ऊपर रिसर्च की बेस के ऊपर जो प्रोग्राम शुरू हुए हैं वो बी एस पी प्रोग्राम है जिसको हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम कहते हैं, इसको एहसास प्रोग्राम भी कहा जाता है। जैसे पाकिस्तानी कम्युनिटी की जो है सेहत की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए अब एक जो है नेशनल हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी लाई गई है, जिसको सेहत कार्ड प्रोग्राम कहा जाता है। इसी तरह जो दूसरी टाइप की Applied Research हो सकती है कि वो फिजिबिलिटी और इम्पैक्ट असेसमेंट स्टडीज़ हो सकती हैं। जैसे अगर किसी जगह पे से मोटरवे गुजरना है, कहीं से एनर्जी की ट्रांसमिशन लाइन गुजरनी है या कहीं पे डैम की साइट है, तो वहाँ पे कम्युनिटी जो वहाँ पे रहती है वो उससे कैसे मुतासर होगी अगर वो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट होगा, तो उसके लिए जो स्टडीज़ होती हैं उसको भी हम Applied Research ही कहते हैं। तीसरी स्टडीज़ जो होती हैं Applied Research की, वो रिहेबिलिटेशन स्टडीज़ की टाइप की तरह की हो सकती हैं। जैसे कोई डिज़ास्टर की वजह से, जैसे अभी रिसेंटली सैलाब आया है और उससे बहुत ज़्यादा लोग मुतासर हुए हैं, तो अब उनको दोबारा से उनके इलाकों में कैसे बसाया जाए उनको और कैसे दोबारा से वहाँ पर उनकी ज़िंदगी को शुरू किया जाए, तो इस तरह की जो स्टडीज़ होती हैं उनको हम रिहेबिलिटेशन स्टडीज़ कहते हैं। तो ये भी जो है Applied Research की ही टाइप है।